हिंदुस्तान है जिसको कहते हैं इंडिया विर्पा मुहिली जी आप इंडिया से बोल रहे थे और मैं भारत से बोलता हूँ आप जब बोल रहे थे तो आपकी भासा और आपकी भावना को हिंदुस्तान के मुठी भर लोगों ने समझा होगा और मैं जब बोलता हूँ तो मेरा उत्तर प्रदेश बिहार तक के गरामी छेतर में काम करने बाली मा, बहन, मजदूर, किसान सब समझ रहे होंगा आडिस लोक सभा के चैनल से जब बाते परसारीत होती है तो उन सम तक जाती है अध्यक्ष महोदे मैं बोलने से पहले एक बार प्रार्थना करूंगा या देवी सर्भूतेशु मातरी रूपे नसंस्तिता नमस्ता सई, नमस्ता सई, नमस्ता सई नमस्ता सई नमोरो आपने हिंदुस्तान के उस गरविनी मा के बारे में कभी सोचा नहीं नहीं मैं उदाहरन देता हूं मैं जिस समय अपने मा के पेट में था उस समय मेरी मा को अगर दूध दही, मक्खन, घी, मचली, मांज, अंडा क्या कते हैं, ड्राइ फ्रूट, फल, सबजी, भर पेट खाने को मिला होता तो साइध आज भी मेरा रंग रूप कुछ दूसरा हो गया होता है लेकिन चुके, चुके मैं उस मा के पेट से जनम लेके आया हूं जिसको भर पेट, जब मैं मा के पेट में था, तो भर पेट भोजन नहीं मिला आधे पेट खाके सोती थी, और कभी-कभी मा के पेट में भी, मुझे भूखा रहना पड़ता था आपने सोचा, आपके दिल में कभी दर्द हुआ, नहीं, हम तो जेलों में आपके राज में जेल में जाते थे तो गाते थे धनवानों के राज महल हम गरीब को फासी घर, हम चलो बसाएं नया नगर मैं धनवाद देना चाहता हूँ स्रीमान परधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को कि उन्होंने उस मा के दर्द को समझा और उस गर्भनी माताओं के लिए छे हजार रुपईया भोजन के लिए दिया सुनो मेरी बात को, हिंदी भासी इलाके के लोगों अगर पिछ्डे हो, दलीत हो, गरीब हो, मजदूर हो, किसान हो गाउं की जोपरियों में रहने बाले हो सुनो, अपनी अपनी माताओं तो किस्तन देश को पहुँचाओ छे हजार रुपिया पर ते गर्भनी माताओं को भोजन के लिए मिला डाक्तर लुईया इसी लोग सभा में खरे होके कहा था अरे जिस समय में 1960 में गराम पंचाज का परधान बना उस समय कितने लोगों का जनम नहीं हुआ था सौन में जनमा गीदर भादोगा या बार तो कहा यह साब बार जीवर में कभी नहीं देखा इसलिए मैं आप लोगों से प्रार्थना करूँगा और कास करके रंजीत रंजन मैं उस कोशी के इलाके में घूमा हूँ और जितना मेरे सरीर से पसीना अब गया होगा उतना आज के नोजबान दूध नहीं पीते होंगे इसलिए आप से मेरी प्रार्थना है सुनिए मेरी बात को डाक्टर लोहिया इसी लोग सभा में श्रीमती इंद्रा नहरु गांधी को कहा था कि हिंदुस्तान में वो मा जो गरीबनी मा है गर्व में बच्चे हैं उनको भरपेट भोजन नहीं दाल नहीं प्रोटीन नहीं बितामीन नहीं उनको पोशकता तु नहीं मिलता इसलिए उनके गर्व से विकलांग बच्चे तमजोर बच्चे हिंदुस्तान में पैदा लेते हैं और जिस देश में मा के पेट से गरीब मजबूर विकलांग बच्चे पैदा लेंगे वह देश कभी बलबान नहीं हो सकता है इसलिए उसके तरफ अगर किसी का ध्यान गया डाक्टर लोहिया की उस बानी को किसी ने सुना तो नरेंदर मोदी ने सुना इसलिए डाक्टर लोहिया के सिस्सु होने के नाते मैं नरेंदर मोदी जो कोट को धनबा देता हूँ जो योजना के बारे में आप बता रहे हैं हमारी maternal mortality rate ज्यादा है भारत में और different प्रदिश में उडिशा सरकार ने पिछले 5 सालों से महमता योजना शुरू किया और आज जो बजेट में आया है ये उसी का ही रिप्लाइ रेप्लिका है इससे पहले ही आजाना चाहिए था महमता योजना इस फौर फाइव यह आफ्टर देलिवरी अप दिच्छाइग यह जो जुना नहीं नहीं था इस आफ्टर इस पहले है ठीक है यह जूनिये तो लीज आप बोलेंगे तो सुनाएंगे हमारे देश में सब साहरन कंट्रीज का मैटनल मोटलिली रेट से भी कम है इसलिए उसको उपर उठाना है इसलिए जरूरी था तो केंद्र सरकार ने कर लिया पैसा सारे राज्यों को भी जाये ठीप है मैं इसलिए कहता हूँ अभी हम बहस क कर रहे हैं केंद्रीय जोजना पर और जब केंद्र सरकार की जोजना पर बहस करेंगे तो मालिय मोहिनी जी कह रहे थे कि सरकार की न दृष्टी है न शंकल्फ मेश को दिखाई परेगा खुद अपने को देखिए इस सरकार की दिसा भी है दृष्टी भी और संकल्प है इसलिए मैं वहीं से सुरू किया हूँ आपने सुरू किया आपके सरकार ने सुरू किया मैं बहुत धन्यबाद देता हूँ अन्य सरकारों ने अगर उस मा के लिए बेटी के लिए महिला के सम्मान के लिए सुरक्षा के लिए सुद्री करन के लिए ससक्ति करन के लिए कुछ किया है तो सब धनवाद के पातर हैं उन सब को धनवाद दिया जाना चाहिए लेकिन दिल्ली की सरकार की दृष्टी की बात हो इसलिए अब प्रधान मंत्री बनात्य सबसे पहले कहँ करो जिसे उनके गर्व से बच्चे को पईदा करेंगे तो वही सीमा पर जाके लड़ेगा और किसान का बेटा सीमा पर लड़ता है सबसे ज़्यादे मरता है लेकिन उसके माँ को सबसे जखकम खाना मिलता था नरंद्र मोदी को मैं हिड़दैस से धनिबाद देता हूँ उन कोटी कोटी माता की ओर से अब उनके संतानों की ओर से कि आपने मेरी मा का इलाज करने का काम किया है खुराग देने का काम किया है इसलिए कोटी कोटी धनबाद के आपात्र हो फिर आप से मैं आगे की ओर जाओंगा आपने कहा दिशा द्रिश्टी संकल या बित मंत्री जी के उस हिंदी में भी है अबरेजी बालों ने भी पढ़ा होगा हिंदी बालों ने भी पढ़ा होगा मैं इस व्यापक के जंडा को आगे बढ़ाने के लिए अपने बज़ट प्रस्ताबों को दस विशिष्ट अस्तंभों के अंतरगत रखने का प्रस्ताब करता हूं जिन में निमली खित तामिल है नंबर एक किसान नंबर गो ग्रामिन अबादी नंबर तीन जुबा नंबर चार गरीब और विशेश सुभधाओं से पंचित भर्क नंबर पांच अब संदचना नंबर छो बितिये सेत्र नंबर अरजनिक सेवा नंबर नौ विवेक पुर्ण राज किस राजकोशिये प्रवंधन नंबर दसकर प्रसासन एक नंबर पर किसी दूसरे नंबर पर गरामिन विकास तीसरे नंबर पर जुबार बाकि हिंदुस्तान तो इसी में समा जाता है डाव गरीम मजदूर किसान मिलके बनाए हिंदुस्तान आपके बजट की प्राथमिक्ता क्या थी गांधी जी ने दर्सन दिया था गांधी दर्सन है नंबर एक किरसी नंबर दो कुटीर उद्योग छोटे उद्योग नंबर तीन है बरे उद्योग सरदार पटेल के मरने के बाद आपने उस प्राथमिक्ता क सुरू किया है कि नंबर एक पर किरसी नंबर दो पर गरामिन विकास और गाओं किसान सबसे जादे पिछना रहा उसका कल्यान करने के लिए जोजना में जोड़ दिया गया है इसलिए इस भारत सरकार को धनिवाद वहाँ देखिए वहाँ देखिए आप लोगों की तृष्ट कि कहीं पर निगाहें कहीं पर निशाना बात किसी की कर रहे हैं और गीत किसी का गा रहे हैं अरे गीत गाईएगा जिसका जिसकी गीत है उसके लिए गाईएगा तो सुनने में मज आएगा ना आप तो सुना रहे थे इसलिए आप से मेरी बिनमन प्रार्थना है कि इस पर आ किसान हूँ हमारा जो एकावन में 71.9% किसान था 2001 में 45.1 हो गया 26.8% किसान कम हो गया किसी मजदूर 28.1 था एकावन में 2011 में 54.9 हो गया 26.8% बढ़ गया एक तरफ किसान अगर कमता है तो खुशी होती है कि वह खेती से हाथ के कहीं दूसरे रोजगार में गया गया होगा बाबू बना होगा महल में गया होगा कुर्सी पर बैठा होगा लेकिन जब दूसरे तरफ देखता हूं तो 26.8% इसका मतलब जो किसान था उसको यह आपने खेती हर मजदूर बनाया जो खेती करने बाला था वह मजदूर बन गया गाउं में रहने बाला 26.8 था वह घरते घरते गाउं के अंदर से कम हो गया बिरासी 27.8-24% कम हुआ सोचा कि गाउं का यादवी कम हुआ है सहर में गया होगा अच्छी दुकान बनाया होगा कर खाना बनाया होगा बाबू बनाया होगा और जब दिल्ली में आये रिक्सा चलाते ठेला चलाते फुटपाद पर सोते पेर के नीचे सोते सबसे जादे उ बिहार के जो नोजमान आते हैं दिल्ली में रोजगार खोजने वो मज़गा आये थे किसान का बेटा बनके किसी भी जादिका हो यहां रिक्सा चलाता है ठेला चलाता है मजदूरी करता है फुटपाद पर सोता है बेर के नीचे रहता है एक पेर के नीचे जनमता है पलता ह साधी होती है दूसरे पेर के छाया के नीचे साधी होती है कोई बड़े लोग है होनी मून बनाने मनाने के लिए सुच जर लेंड जाते हैं अरोब बचारे अपना होनी मून उसी पेर के छाये के नीचे बनाते हैं सरक पर गारी घोरा चलता है गरीब का बैचा होनी मून बनात आपका ऐसा था कि आपने उसके लिए नहीं सोचा नरेंदर मोदी जी सब्रक से आ है इनका कलास करेक्टर वैसा है इसलिए उस बर्क की वोर्चिंतन करते हैं ये तो दो भारत का संगर्त है मैं धन्यवाद देना चाहूंगा नरेंदर मोदी जी को कि उन्होंने भारत में एक नए बिजार्दारा के साथ युद्ध को यामंत्रित किया है ना जाने जुद्ध का परिणाम किया होगा लेकिन एक बास समझ लिज्ये जुद्ध का परिणाम निकलेगा अच्छा निकलेगा क्योंकि गाओं गरूम, मजदूर, किसान ये सब अब गया है और हिंदुस्तान के 85% लोग असरी नरेंद्र मोदी जी के पीशे खरे हैं और हिंदुस्तान के 15% लोग हैं उनके बीच में जुद शीरा है या आया है और इसका निराकरन होगा इसलिए आप से मेरी बिलिवन प्राथना है इस पर सोचिए सोचिए हम कहते जाएंगे ल बात कर रहे थे लगु किसान सिमान सिमान किसान दो हजारनब्वे इकानमय में सिमान का परतीसत था फिफ्टी नाइन दसमलव फूर परतीसत जो घट कर के उसकी ख वह किसान 99 में और 18.50 यह सिमांत लगु किसान जितने सिमांत किसान थे वो छोटे लगु से सिमांत किसान बन गए तो 2 हक्टियर, 5 हक्टियर जमीन वाले एक हेक्टियर आधा हेक्टियर जमीन के किसान बन गए इसको किसनी इस इस स्थीज में रहने के लिए मजबूर किया था इसलिए कम से कम आप से प्रार्थना करता हूँ कि आप इसको सोचिए थन्डे दिल से सोचिए हाँ सहाब मलकार जुन साब या आप तो जिस पार्टी से आये हैं हाँ कहिए नहीं आपकी भासियन मैं बड़े गंबीरता के साथ सुनता हूं हमेशा क्यों कि आप एक सोशलिस्ट पार्टी के बैक्ग्राउंड से आये हैं पैदा इस से तो कॉंग्रेस से हुई लेकिन लोहिया जी पहले कॉंग्रेस में थे उसके बाद में सोशलिस्ट बने वो उनके साथ जुड़े हुए थे अब क्या हो गया है बाले वस्ता में कॉंग्रेस थे जो ग्रस्ता अस्रम में सोशलिस्ट में रहे अब सन्यास अस्रम आ गया बीजेपी के साथ है करना चाहते हैं क्या उनके लिए उनके लिए कुछ मदद करना चाहते हैं डिशक उसको नहीं करना चाहता लेकिन मैं उसको तो fragmented भी नहीं करना चाहता है हम अगर एक तरफ बज्ञानी मशीनी कृट अधनी खेती की बात करेंगे पहले हलवाल से खेती होती थी अब ट्रेक्टर से खेती होती है पहले मजदूर हस्वा से गोहम कारता था अब कमबाइन मसीन से गोहम कारता है एक तरफ कहते हैं कि बेज्ञानी खेती करो मसीनी किरित खेती करो अब दूसरे तरफ जमीन का बटवारा करो वो भूमी सुधार नहीं था भूमि सुधार नहीं था भूमि का लूट था भूमि सुधार का मतलब बहुत कुछ होता है जिस पर आप बहुत करेंगे तब हम कर लेंगे आप इसके एक बात सुनिये अभी आपने कहा भले आपने लोहिया जी का कहा अभी जो मान्य परधान मंत्री जी ने ये बेनामी संपत्ती को छिनने के लिए जो कानून बनाया है और जटली जीले उसमे करे दंडों का प्रावधान किया है तो आपने सोचा की कहां से सान उनीस तो पैस्टपन सान उनीस तो पच्पन समाजबादी जुबक सभा के पूरी सम्मेलन में ब्याख्यान देते हुए कांचन मुक्ती पर डाक्टर लुहिया ने कहा था अपराधियों के लिए उचित दंड की व्यवस्था रहनी चाहिए और विशेश रूप से अववैधानिक संपतियों को छीने लेने की इंकें तु ऐसे कानुन बनाने से पहले आवस्थक है कि उसके समर्थन में सक्ति साली जन्मत त्यार हो नेरेंगर मोडी जी ने जन्मत त्यार करने के लिए कई जोजनाएं चलाई है कि जिससे वो समता समाज को लाने का काम कर सके और समता समाज भारत में आ सके बेनामी संपत्ती छीने जाएंगे किसके छीने जाएंगे कल मानिय प्रधान मंत्री जी ने जब विष्टार से कहा था और फिर कल यही भी मुद्री करन पर साम में मानिय जटली जी अपने प्रतिवासे जबाब दे रहे थे तो सभी के बाद सब चूप हो गए किसी की बानी नहीं निकली कोई तर्क नहीं निकला अजब तर्क नहीं निकला तो सदन से चल दिए कोई बहाना चाहिए इसलिए आप से आप इस पर सोचिए गौर से सोचिए लेकिन मैं एक बात पूछना चाहता हूं मुईली जी आप इतने आकड़े उसमें से देते हैं मैं आकड़ा नहीं जानता लेकिन मैं हर्याना का किसान कहता है हिसाब यू का यू बता कुनमा डुबा क्यू हिसाब यू का यू अब बता कुनमा डुबा क्यू सब हिसाब तो ठीक हैं आकड़े आपके लेकिन हिंदुस्तान के अमीरी गरीमी में फरक क्यों हुआ हिंदुस्तान के गाउं और सहर में फरक क्या हुआ गाउं के किर्सी और उद्योग में फरक क्यों हुआ क्यों हुआ आपकी नीथी के कारण हुआ आपकी जोजना के कारण हुआ अंकसास्त्री होते हैं की हिन्दूस्तान के अंदर मैं आपको निकालके बताना चाहता a हिन्दूस्तान के अंदर कभी इसी लोग कभा में बोलते हुए पहा ठारो सब्सक्रात को ज़ना वर से समझ यदा कि उन्होंने कहा था कि जितने हिंदूस्तान में अंकसास्त्री हैं वो अंकसास्त्री साब के समान है जैसा बीन बजाओगे वो ऐसा नाचेगा अगर बीन बजाना नहीं जानते तो क्या नाचा पाओगे इसलिए आप समझे कि वो ही अंकसास्त्री है वो ही आकरा है लेकिन उस आकरे को आप छीक से समझ नहीं पाए थे आपका वो अंकसास्त्री बीन बजाता था आप नाचे थे नरेंद्र मोदी में पुरसार्थ है परिस्रम है बुद्धी है छमता है युगता है करमचता है गरीब कल्यान के वो उसको ले जा रहा है इसलिए इस बात को सोचना चाहिए आपके आप जिसका खाते थे उसका गाते थे नेरेंदर मोदी जिसके गाउं गाउं में घूम के परचारा के हैसिया से या गरीब के हैसिया से जिन गरीबों के अन को खाया है नमक को खाया है, रोटी को खाया है, जिसके घर में सोया है, जमीन पर सोया है, जिसके चताई पर सोया है, उसने देखा है, इसलिए नरेंदर मोदी की दिरिष्टी उधर है, आपकी दिरिष्टी उधर थी, इसलिए आपको नहीं पता लगता है, दिरिष्टी क्या है? मलिका अर्जुन सहाब मैं तो धनी हूँ इसलिए कि मैं जिस संस्कार में पला हूँ डाक्टर लोहिया के संसकार में पला मैं 1950 का संका स्वेंग से बख हूँ ये भी मैं गर्ब के साथ काता हूँ मेरे मेरे उमर के स्वेंग से बख अब भिहार में एक माननीय के लासपती मिश्री जी थे अर्यार्वी संकर जी के पिता जी थे जो मुझे सिनियर थे नहीं तो अप उस निर्विकता पाटी के तरफ से बोल नहां हूँ क्या आप उस निर्विकता के साथ बोल सकते हैं अग्जी नहीं बोल सकते प्लीस लू कर द创िए आ येस मेड़on वापू से में आपसे में प्रांफना करता हूं आब यहें था सभी में ज्यादा समय नहीं जूँगा मैं एक दो जो जिनकर सामाजी कारती ज्चा करके खतम करूँगा परधान मंत्री परधान मंत्री किर्शी सी चाई जोजना परधान मंत्री किर्शी सी चाई जोजना अगर मेलकार जुन जी कह रहे थे तो इससे ज़्यादा लाग की इसको होगा हर खेत को पानी हर हाथ को काम मिलेगा इसे हर खेत को जब पानी मिलेगा तो पिश्रों को, दलितों को, कमजोर बर्गों को जादे लाब मिलेगा क्योंकि खेती किसानी वही जादा करता है उसके खेत में पानी जाएगा उसके जे खेत में हर्याली आएगी चेहरे पर लाली आएगी घर में खुसाली आएगी बेटों को पढ़ाएगा आगे बढ़ाएगा तब आएगा जब जब खेत में पानी होगा तब और आपने जोजना बनाई मैं बिहार से रहने बाला हूं उत्तर परदेश के लोग जानते हैं आपने कितनी सिचाई योजनाई बनाई एक पस्मी कोसी नहार है मेरे मितलांचल में 1960 में जोजना शुरू की गई और आज तक मेरे खेत में पानी नहीं आया जमीन भी गई उत्तपादन भी गया उन्हों जोजनाई भी चली चलती चली गई वो जोजनावली किसलिए ऐसी जोजना बनाओ जो आगे बढ़ते जाए कभी जोजना पूरी नहीं हो इंजिनियर नेता, अठिकेदार तीनों मिलकर के तिकरी बनाओ अलूट लूट के खाते रहो इस जोजना को कभी पूरी मत होने दो क्यों? साथ इसमी से जोजना चलाए पस्वी कोशी नहर आज तक पूरी नहीं उतर परदेश की सिचाई जोजना आए क्यों पूरी नहीं हुई इसके लिए कौन जीमेदार है? परदान मंतरी ने संकल्प लिया है राज सरकारों का साहयोग मिलेगा तो हर खेत को पानी मिलेगा हर हाथ को काम मिलेगा चेहरे पर ला ली आएगी घर घर में खुसा ली आएगी इससे पिछरे दलीत गरीब समाज का खल्यान होगा दूसरी जोजना है जो मिर्दा परिक्षन जोजना भूमी स्वाइल हेल्थ कार्ड आप इतने दिन तक क्यों नहीं सोचे आपको अंधाधून जमीन में खाद देते चले गए इसका लिए समय लगेगा कौसलेंदर जी चट मंगनी पट बियाह नहीं होता है आप लोगों ऐसे सोचते हैं चट मंगनी पट बियाह जो मिठलांचल में कहते हैं हिंदुस्तान के अंदर यह बारा करोर हेक्टियर जमीन है उसमें मिठला परिछन का काम कोई असान नहीं है यह जुद दस्तर परिछन के लिए किसी भी ज्यान केंटरों को लैब दिया गया है उसमें टेस्टिंग मसीन दिया गया है उसमें जमीन की मिट्टी की जाँच होगी और मिट्टी के स्वास्ट की जाँच होगी उसमें कौन चीज खमी है यूडिया कम है नेट्रोजन कम है फास्परेस कम है पोटास कम है जिंक कम है सलफेट कम है क्या कम है ये जाँच करने के बाद और किसान उसके हिसाब सुस्थ में डालेगा अब हमारा मेरा बच्चा मेरे जैसा अनपरगमार नहीं है मेरा पोता मुझसे जादे होसियार है क्योंकि कंप्यूटर से नेट से निकाल के सब कुछ को देखता है आदनी खेती करेगा जब उसके हाथ में हिसम मिलेगा तो तो मिर्दा वाला काम उसी तरह है उसी तरह लग उसी मांत किसानों को रुनका आप से मैं प्रार्थना करूँ कि गरामीन गल्ला गोदाम की जोजनाटल विहारी बाजपरी ने सुरू की थी हमसे तो हिसम मांगते हैं आप दस बरस में हिसम दीजी न कितना गरामीन गल्ला गोदाम बनाए जोजना को ठब कर दिये कहीं गोदाम नहीं है बिहार में टक्स में गोदाम नहीं है टक्स किसान का धान नहीं खरीद रहा है सरकार करें सारे 400 रूपय कुंटल मैं किसान हूँ अपना 120 कुंटल धान 1200 रूपय बेच के बिहार में आया हूँ कहां है ववस्ता बिहार सरकार की बागी कहते हैं वही है उतर पर्देश में किसान भठक रहा है क्यों नहीं वेवस्ता की गई गला गोदाम क्यों नहीं बनाया गया इसलिए नहीं बना कि अगर गरमिन गला गोदाम बनेगा पैक्स के अंदर धान खरीदा जाएगा किसान को ज़्यादा रेट मिलेगा किसान खुद हाल हो जाएंगे तो ये मील चलाने वाले बैपारी कहा जाएंगे इसलिए किसान का गीत गाते रहो अमबैपारियों को लाव पहुंचाते रहो किसी का गीत गाओ किसी को लाव पहुंचाओ इस पर ज़रा सोचिए आप से यही कहने के लिए मैं खरा हुआ हूँ आईए भारत सरकार के लिए बित मंतरी जी ने परदान मंत्री जी ने मुद्रा बैंक के अस्तापना की कि इसको लाब मिलना है जितने मीले उसको कून दे रहा है इसलिए आप से सुनिये गौर करके ये मुद्रा बैंक से बीना गरंटी के सेलफ गरंटी पर 10 लाख तक कर जा दिया जाता है आपने कभी इस पर सोचा था किया कि खुद की जमानत बनके और दस लाख तक रुपिया मिले ये गरीब लेगा ये गरीब को मिलेगा किसान के बेटे को मिलेगा मजदूर के बेटे को मिलेगा पिछिरों के बेटे को मिलेगा दलीत के बेटे को मिलेगा समाज के उपक्षीत उपहासित खमजोर बर्क को मिलेगा उसके घर में खुशाली आएगी एक कौसल विकास जोजना क्या है चमरे का काम, लोहे का काम, गिटी का काम, मिटी का काम ये काम कौन करता है ये सभी काम करने वाले हैं पिछड़े और दली समाज के लोग इसलिए गाओं गाओं में कौसल विकास जोजना के लिए परसिक्षन के अंदर बनाया तीन हजार रुपिया उनको परसिक्षन के समय में मिलेगा और गाओं में बैट करके अपने कौसल की लोगे उनको एक सर्टिफिकेट मिलेगा राज का मिलेगा, मिस्तिरी का मिलेगा, हलबाहा का मिलेगा, कोदारी चलने का मिलेगा सब काम करा मिंच्छत में करने वाले, उन गरीबों को कोसल भी कास का प्रमान पत्र मिलेगा वो भी एक सर्टिफिकर्जे में लेके जाएगा, क्योंकि हमको कहा जाता था उनसिक्टिल डिलेवर हूँ किसान उनसिक्टिल डिलेवर है और रगगी लोग स्चिलल डिलेवर है जो मैं एक बार अपने खेत में हल चला रहा था मेरे गाव के बगल में दीफ रखेंस का हवाई पटी है, जाहाज अगतlas हॉआ रहा था तो मैंन diff गखए ये उपर से कुछ बोल रहा है हवाई जाहाज उराने वाला तो मैं अपने अंदर से कहा क्या बोल रहा है तुम यही कह रहा है कि मैं टेक्निकल हूँ हवाई जाहाज उरा रहा हूँ तो जा हवाई जाहाज उतार के या मेरा हल का मूठ पकर के जोत के बता अब आई जिहाज उराने में मैं नन टेकनीकल हुँ, हल चलाने में तुम यह ठान ट्रतिकनीकल हो। दोनों का सवधा बराबर है। तेरी विध्या हम नजाने मेरी विद्या तुम ना जाने। आज किसान की बात करने भाजे बड़ी बड़ी नेता है। विरेंदर जी उस दिन पहा रहे थे, कि उनके आगे में गाया भैस रख दीजिये, ते भी नहीं पता लगेगा दूध आगे से निकलता है, कि दूध पिशे से निकलता है, काली भैस काली गाय में फरक न करें, अच्छा लीआबे, जो किसानी की भाद करते हैं, हमोन्यता नही जो नाटक करते हैं, सिनेमा में यो याता है, हल चलाता है, कंधे प्रजूआ रखता है, एक तरह बैल को जोतता है, अब फटे कप्रे फार के जिस अच्छे कप्रे को फार के लेला मजनु का खेल करता है, उशी помог जिप ने फटे कप्रा में मुझनु थे उस समय यह जीन्स फिन्स यह पैंट पतलू नहीं था हम तो जो अंडर पैंट भेंट भेंट हो याप उडोरी वाला पैंट पहंते थे अब बोरे की टाच पर पैशते थे गाह में बैट के बासी भात खाते थे जनम लेते हो राजा घर में पलते हो रानी के महले में जाते ह कहीं विदेश में परकर आती हो कहीं सा कहीं और किसी के बारे में अप नाटक करते हो इसलिए आप आप इस बात को समझ्य कुणहु शभाप्ति महुद हैं मैं इस देश के उन लोगों को समझाना चाहता हूं कि जो आदमी अपने ना थक्ये द्वरा अपने भरंफ राते हैं या हिंदूस्तान के गाव गरीब किसान प्छों को ठगना चाहते हैं अब गाव गरीब किसान मजगुर का बेटा भी चलाक है तेज है परहा लिखा है लैपकप रखता है, कंप्यूटर रखता है, मोबाल रखता है, वो भी निट पर सब कुछ को देखता है और एक एक नियता की जनम से लेके मरन तक की कहानी निकाल के पढ़ लेता है गोगुल के मारफ़त से, इसलिए हम किसी को धोखा नहीं दे सकते आखिर में मैं खाना चाहूँगा एक एक जोजना को लीजिए, जो परधान मंत्री जी ने गिनाया बित मंत्री जी ने गिनाया, उन सभी जोजना को लीजिए गाउं में सरक बनाने के लिए परधान मंत्री गरामी सरक जोजना अटल भी हरी बाजपरी ने चलाया था उस समय में उनके साथ मंत्री था क्यों चलाया? गाँ में सरके नहीं मैं उसी लिए इलाके में जनम लिया हूँ सवापती महोदय कि बार के समय जब चलता था उसी इलाके से संतोष जी है जब उस कोशी के इलाके में हम चलेकील पर कभी सईकिल मुझे पर कभी मैं साइकिल पर क्यों इसलिए कि सर्क नहीं थी कादकी चर कादो और हमारी बेटी साधी करके आती थी भग उठना कीचर में जाजा करके तब अपनी सुस्राल जाती थी ऐसे भारत के दर्द को समझा श्रिमान अटल भी हारी बाजपरी ने समझा उन्होंने प्रधान मंत्री गडामिन सरक की जोजना सुरू की रुको गाओ की गरिबनी बेटी रुको पिछले दलित की बेटी रुको अब तुम भी पैदल नहीं जाओगी तुम भी सस्राल से आओगी जीप गारी पर बैठके अपने सस्राल तक जाओगी तुम अब गरिबनी नहीं हो तेरे भी भाग भविश्व बदलेंगे दस बरस अपने राज चलाया परधान मंत्री सरक जोजना को ठप कर दिया पैसा नहीं है राज सरकारे पैसा मांग रही है बहाना बनाते हैं ऐसा किया कि तीन बरस की जोजना को एक साल में चालू किया कि थोरा थोरा इट धर दो कहीं का इटा कहीं का रोड़ा भानवती ने कुनवाज ओड़ा चलिए नास कर दो इटेल दाल दो सरक बनेगी नहीं गाउग को खारेंगे लोग को एक बोटी सी पर लड़ेंगे लेकिन गाउग के लोग इतने मुरक्त हो रहे हैं भाई नरेंगर मोदी जी प्रधान मंतरी गरामिन सरक जोजना के लिए 27,000 करोर रुपिया जो दे रहे हैं और कितरा किलो मीटर से 113 की 115 किलो मीटर रोज परधान मंतरी गरामिन सरक जोजने का लक्ष रखा है इससे गाउँ बदलेगा गाउ में सरक जाएगी गाउउग की गलिया पक्की होगी आपने मनर्गा चलाया मैं कहता हूँ सारे पैसे से लेके हमारे गाउउग की गलियों को पक्की करण कर देदे ग्रामी सरकों को फकी करन कर देते हमारे ट्रेक्टर चलाने का रास्ता देते हमारे मसीन चलाने का रास्ता देते हमारे मोटर साइकिल चलाने का रास्ता देते गाओं में गारी जाने का रास्ता बनाते गाओं का काया कल पर खल्यान हो जाता सबसे जादे रोजगार और सबसे जादे विकास का साधन है आपका ध्यान उसर क्यों नहीं गिया बात करने से नहीं काम करके दिखाओ नरेंद्र मोदी बात में नहीं काम पर भी स्वास रखते हैं इसलिए आपसे मैं कहना चाहता हूं आप से मैं घाना चाहता हूं कि जरा lek वाक्ता बोर तो कहते हैं कि वाक यो नहीं बताईए शाव साथ बरस द तक यERS वाद सालतिकी सरकार साथ बरसंग आप नहीं कढ़े इतने दिन में खरके दिखाओ कबिर धासी ने कहा धीरे धीरे रेम अधीरे सबalalת पिचे सोगहरा रिधुढवल होगा जब जोजनाे चली हैं तो अमच में हैं कोई दस वरस में कोई बीस निर्मान अपना घर निर्मान परिबार निर्मान अपने संतान का निर्मान एक अलग बात है दोनों की दृष्टी अलग है और दोनों की दिसा अलग होती है आप जब देखते हैं तो हमारे को क्या देखते हैं मुईली सहाब आप अपनी को देखिए हमारे और मत देखिए अपनी अपनी और देखिए दोस पर आये देख करी चला हसंत हसंत अपने याद नयाब हैं जि मत चलिए अपने की गठ्री उखो लिए उसमें अपने को जहां किये आखिर आपने क्या किया जो आप 400 से उपर सीट बाले या 44 पर आ गए सोचिए आप ब्यक्षा करिए आप हम कहां दो पर थे मानिय अड़बानी जी हैं हम कहां दो पर थे जाते जाते आद 280 पर पहुँच गए आखिर हम में कुछ गुन होगा काबलियत होगी लोगों में लोगों ने विश्वास किया होगा बोट लूट के नहीं आए बंदुक के बल पर नहीं आए लोगों का विश्वास जीत के आए और आज भी भारत के लोगों का विश्वास है फिर अंत मे इतना ही को नोट बंदी की चर्चा बहुत किये किसान की बात बहुत किये कल भी भर दिन चरचा किये आज भी उतने बाद इनउट बंदी एक हरी किर्टन है आपका तो जब-जब संक्त आये तो भगवान का किर्टन करो ठोल बदाहू इसलिए जब से सून रहा हूं कितरे दिन से एक बार राम जिला के मैदान में वो अन्ना हजारे जी ने और एक कोई नेता है दुनिया भर में जोल पिठने बाला उसका मैं नाम नहीं लूँगा वो उसमें किर्टन करता था और सबेड़े से साम तक धबडबडबडबडबडबडोल बजावे लोग तंग आ गए तो हम किसान को गरीब को मजदूर को किसान को गरीब को मजदूर को हम तक किसान है दो हजार रुपया हमारे बिहार उत्तर प्रदेश में दो हजार रुपया महिना से जादे नगदी किसी किसान के घर का नहीं है चाबल अपना दाल अपनी यहूं अपना सबजी अपनी दूध पैसा कूट के खाएंगे हमको दो 2000 में महीना चलता है 4000ico 2.000-5000 hemos घर में रखे थे एक दिन में बदल के ले आए और चेंग तीन महिना चार महिना तक घर में छो महिना तक खर्चा चलाए कलेजा फटता है उनका कलेजा फटता है उनका जो फाइब भश्थार होटल में जाते थे राजारानी रहते थे उस सूट का किराया एक दिन का एक लाख प्साइब करा फूल रात का कि खीराया है इतने अधर होड़ा जाऊंगे इसलिए उसकी आप उनकी बात करते जो पैसा खरसते नहीं है, पैसा को फूकते हैं, अब उनकी बात करते हैं, जो पैसा खर्च नहीं करते हैं, पैसा को उड़ाते हैं, पैसे को लुटाते हैं, एक बार इसी सदन में चर्चा हुई, इतने पैसे, उतने पैसे, चर्चा में आई, एक मेरे साथ ही, संजोग से मैं नम कोंगा वो बरे हैं एक दिन उनके पास गए तो वो बोतल निकाल के पीने लगे हमने कहा कुण सर्वत है तो उने का बिलाइटी है भीदेशी हमका भीदेश में भी सर्वत बनता है इसकी कितनी कीमत है तो पहता आलीस हजार मैं दिमाग में जूढने लगा अपने बाप भी पह के 4500 का सरवट तो जीवन में ह efic home ये एक एक बोतल तो आपको उनकी चिंता है जो 4500 के बतलकर सरवट पीते हैं उनका लुटबाए हो बाठ कर के खाया हो नर्यंद्र मोदी आ landmark ए眼 शन तॉन्य दिवाला निकल जाएगा गाउ किसान में जो उसके बेटे के छेरे पर ला ली आएगी उनके घर में खुषा ली आएगी इसलिए इसलिए भी बै dari है थीक बात है कल्यान जी है नों जी आप मेरी बात न समझेंगे को Nepal आप तो अच्छे वकील हैं आप तो अच्छे वकील हैं ना जजाधे पृषा देगा उसका बहत करते हैं आप वकील हैं उसके जजाधा फीस देगा उसकी बहत करेंगे कागत भी न पूछेंगे कुछ ने कराइम किया है कि नहीं किया है मैं मैं अपनी बात समात करते हुए कहता हूँ एक बात हिंदुस्तान के गाउं गरीब किसान मजदूर पिश्रे धलित जितने लोग हैं सब के लिए किया मोदी जी ने कहा सब का साथ सब का विकास उस सब में कौन नहीं है हिंदू है, मुसल्मान है, सिख है, इसाई है गरीब है, अमीर है, पिश्रा है, दलित है सब का साथ, सब का विकास खेत में पानी, सब के खेत में पानी हर हाथ को काम, सब के हाथ के काम हर के चेहरे पर लाली, सब के चेहरे पर लाली, हर गरिवी गर्फने मैता को छो हजार रुपया, सब के घर में छो हजार रुपया, कोई भेद नहीं है, किसी जात के लिए, ना अल्प संख्यक है, ना बहुत संख्यक है, हिंदुस्तान एक समान है, इसलिए समधिरिष्टी पाएगा जब सबसे जादे पिछरे परके में नोग Videos ज़ादे रदान से कौम से हमसी होसते हैं तो निरंधर बोर्दीजी की जोजनाने हिंदुस्तान में आर्थिक परिवरतन, समाजिक परिवरतन, राजनीतिक परिवरतन, सांस्कृतिक परिवरतन और धार्मिक परिवरतन यह सब की वह वह आगे बर रहे हैं